C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा नंबर इकतीस, सबक छः, बाग़ की सैर। रोज की तरह उस दिन भी सबा और तारिक सुबह सवेरे उठ गए। इतवार का दिन था, स्कूल की छुट्टी थी, लेकिन दोनों बच्चों को सुबह उठने की आदत थी।
दादाजी, आज हम भी आपके साथ बाग की सैर को चलेंगे।
सबा ने कहा, ज़रूर। दादाजी ने ऐनक साफ़ करते हुए कहा, बाग में कदम रखते ही तारिक दादा की उंगली छोड़ सीधा तोतों के पास गया। तोते बहुत खूबसूरत और साफ़ सुथरे थे।
सफ़ा नंबर 31 पर एक तस्वीर है। इस तस्वीर में एक बाग दिखाया है, जिसमें कुछ पेड़ पौधे हैं। पेड़ पर कुछ तोते बैठे हुए हैं और एक बच्ची बाग में एक बूढ़े आदमी के साथ टहल रही है।
सफ़ा नंबर बत्तीस। सबा उन्हें नज़र भर के देखती रही। उसे याद आया कि उसके गुब्बारे पर ऐसे ही तोते की तस्वीर थी। बाग में कई मर्द और कई औरतें थीं। कुछ लोग वर्जिश भी कर रहे थे। दादाजी ने बताया, वर्जिश से इंसान सेहतमंद रहता है। दौड़ भाग से जिस्म मज़बूत होता है और दिमाग भी। दादाजी की बात सुनकर तारिक ने दौड़ते हुए सबा से कहा, मुझे पकड़कर दिखाओ। सबा तेज़ी से दौड़ी और अगले ही पल वो तारिक के करीब थी। अब दोनों भाई बहन साथ दौड़ रहे थे।
सफ़ा नंबर 32 पर एक तस्वीर है। इस तस्वीर में एक बाग दिखाया है, जिसमें पेड़ पौधे हैं। पेड़ पर कुछ चिड़िया और तोते हैं और कुर्सी पर एक बूढ़ा आदमी एक बच्ची के साथ चिड़िया और तोतों को देख रहा है।
सफ़ा नंबर तैंतीस। असातिज़ा के लिए हिदायात। इस कहानी की मदद से बच्चों को दर्ज ज़ैल आठ हुरूफ सिखाने हैं। स्वाद, ज़ाद, तो, ज़ो, ऐन, गैन, फे, काफ।
आप बच्चों से सवाल करेंगे कि इस कहानी को सुनकर ऐसे अल्फाज बताएँ जिनमें स्वाद आता है। बच्चे सबा और साफ बताएँगे।
उनके बताए हुए नामों की रोशनी में उस्ताद तख्ते स्याह पर स्वाद लिखेंगे और उनकी ज़ैली शक्ल भी बताएँगे।
इसी तरह बाकी सात हुरूफ से भी बच्चों को मुतारिफ़ कराया जाए और उनकी ज़ैली शक्लें बताई जाएँ। स्वाद, दौद, तो, ज़ो, ऐन, गैन, फ़े, काफ। सफ़ह नंबर तैंतीस पर एक तस्वीर है। इस तस्वीर में दो बच्चे चटाई पर बैठकर खेल रहे हैं।
सफ़ा नंबर चौंतीस। मश्क एक। इन हुरूफ को लिखवाइए। स्वाद, खाली जगह। ज़्वाद, खाली जगह। तो, खाली जगह। ज़ो, खाली जगह। ऐन, खाली जगह। गैन, खाली जगह। फे, खाली जगह। काफ, खाली जगह। दो, इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। सुबह, खाली जगह। ज़रूर, खाली जगह। तारिक, खाली जगह। गुब्बारे, खाली जगह। नज़र, खाली जगह।
सफ़ह नंबर पैंतीस। तीन। तस्वीरों का पहला हर्फ लिखवाइए। साबुन, खाली जगह। ऐनक, खाली जगह। तोता, खाली जगह। औरत, खाली जगह। कलम, खाली जगह। ज़रूफ, खाली जगह। गुब्बारा, खाली जगह। फव्वारा, खाली जगह।
सफ़ा नंबर छत्तीस। चार, मिसाल के मुताबिक लफ्ज़ बनवाइए। मिसाल, फे, रे, खाली जगह, बराबर, फर्श। बे, रे, खाली जगह, बराबर, खाली जगह। काफ, लाम, खाली जगह, बराबर, खाली जगह। गाफ, रे, खाली जगह, बराबर, खाली जगह। नून, रे, खाली जगह, बराबर, खाली जगह। पाँच, हिस्सा अलिफ और हिस्सा बे के तहत दिए हुए अधूरे लफ्ज़ों को सही तरह से जोड़कर मुकम्मल करवाइए और लिखवाइए। हिस्सा अलिफ, सद, हौ, खा, स्वा, हज़र। हिस्सा बे, ज़्वाद, ते, अलिफ, बिर, स्वाद, खाली जगह।
सफ़ह नंबर सैंतीस। छः। दिए गए लफ्ज़ों के हुरूफ़ अलग अलग लिखवाइए। ज़िद बराबर खाली जगह खाली जगह। तर्ज बराबर खाली जगह खाली जगह खाली जगह। सबा बराबर खाली जगह खाली जगह खाली जगह। ईद बराबर खाली जगह खाली जगह खाली जगह। फज्र बराबर खाली जगह खाली जगह खाली जगह। फ़क़त बराबर खाली जगह खाली जगह खाली जगह। सात। दिए गए लफ्ज़ों के हुरूफ़ को मिलाकर लफ्ज़ बनवाइए। सीन, फे, रे बराबर खाली जगह। फे, काफ, तो बराबर खाली जगह। गैन, ज़ाल, अलिफ बराबर खाली जगह। तो, रे, ज़े बराबर खाली जगह। ज़ौद, बे, तो बराबर खाली जगह। खे, अलिफ, सौद बराबर खाली जगह। रे, ज़ौद, अलिफ बराबर खाली जगह। आइन, अलिफ, दाल, ते बराबर खाली जगह।
सफ़ा नंबर अड़तीस। आठ। नीचे दिए हुए लफ्जों पर खुसूसी तवज्जो दिलाइए और उनमें फ़र्क बताइए। बाज बाज, शेर शेर, आम आम, सूरत सूरत, नज़ीर नज़ीर, सदा सदा। नौ। नीचे दिए हुए लफ्जों पर नुक्ता लगाकर लफ्ज लिखवाइए। मर्स, अरीब, तरूफ, हौफ, हासिर, हौस। खाली जगह।
सफ़ह नंबर उनतालीस। दस। तोते की तस्वीर में रंग भरवाइए। इस सफ़ह पर एक तोते की तस्वीर दी हुई है, जिसमें रंग भरने हैं।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.